एक संब्रेंत लोकतंत्र के लिए राजनितिक इस्थिर्ता अत्यंतों महत्तुपों है ऐसे ही लोकतंत्रिक विवस्था में सरकारों की इस्थिर्ता के साथ साथ विकास के लिए भी एक गतिमान सरकार चाहिए और इस दिश से वन निशन वन इलेक्षन यहाँ एक अभिनंदनी प्रियास है हमें प्रसंता है जान करके कि वन निशन वन इलेक्षन के लिए जो कमेटी बनी है इसके अध्यक्स पोर राष्टपती माने स्री रामनात ओविंद जी को के अध्यक्सतावे बनी है इस अभिनों पहल के लिए कि मैं उत्तर प्रदेश की सबसे वड़ी आवादी के राज्य उत्तर प्रदेश की जनता की ओर से आधनी प्रदानमंत्री जी का हिर्दे से अभार वेक्त करता हूं वन निशन वन इलेक्षन ही आज की आउश्यक्ता है और इसले भी महत्तुपून है क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश जैसे राज्य की दिस्सी भी देखता हूं बार बार एलेक्षन विकास की कार्यों में बाधा पैदा करती है क्योंकि एलेक्षन की प्रक्रिया को कम से कम डेड़ महने का समय लगता है और डेड़ महने का एक कारेकाल विकास की सभी प्रक्रिया को या नए नीतिकत निर्णे लेने में विकास की प्रक्रिया को तेजे से आगे उढ़ाने में कहीने कहीं पाधक हो जाती है इसके लिए आउस्यक है कि लोकसभा विधानसभा और अन्य सभी प्रकार के इलेक्शन को एक साथ हम आयुजित करें एक बहतरीन पहल हुई है यहना केवल विकास के लिए परके लोकतंत्र क कि संब्रिदी और रोकतंत्र की इस्थिरता के लिए प्रतिक नागरी की जोने में कुसाली लाएगा उसके लिए यहां एक अभिनंदनी ये पहल है मैं इसको स्वागत करता हूं